Hello dear students, exercise 2.1 का क्वेश्चन नंबर 7 और 8 आज के वीडियो में हम सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर 7 में पूछा गया है फाइंड, और उसमें ए और बी ये दो क्वेश्चंस हैं। ए में 2 सब क्वेश्चंस है और बी में भी 2 सब क्वेश्चंस है। तो चलिए फर्स्ट हम ए वाला सॉल्व कर लेते हैं। ए में पूछा गया है 1/2 ऑफ, फर्स्ट है 2 3/4 और सेकंड है 4 2/9। तो चलिए पहले हम सॉल्व कर लेते हैं ये फर्स्ट वाला सब क्वेश्चन ए का। 1/2 ऑफ 2 3/4 लिख लेंगे। 1/2 ऑफ, ऑफ का क्या मतलब होता है, मल्टीप्लाई करना है हमें किससे, तो 2 3/4 से। 2 3/4 ये मिक्स फ्रैक्शन है, इसे हमें पहले इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो चलिए 1/2 एज it is लिख लेते हैं और मल्टीप्लिकेशन का साइन भी एज it is दे देते हैं और इसे इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते हैं। तो क्या करेंगे इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के लिए, 4 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, जो प्रोडक्ट आएगा उसमें ये 3 ऐड कर देंगे। तो 4 2 are 8, 8 + 3 11। तो क्या आंसर आया यहाँ पर 11/4। ये जो डिनोमिनेटर है वो एज it is हमें लिखना होता है, तो 11/4। जब हमें मल्टीप्लाई करना होता है तब न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करते हैं और डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से। तो चलिए मल्टीप्लाई करते हैं 1 × 11 और 2 × 4। अब यहाँ पर देखो ऊपर और नीचे कोई ऐसे नंबर है क्या जो एक ही टेबल में आते हैं? तो यहाँ पर तो ऐसे कोई भी नंबर नहीं है जो एक ही टेबल में आते हैं। तो चलिए हम डायरेक्टली मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं। 11 1 are 11 लिख लेंगे यहाँ पर, और 4 2 are 8, 11/8। तो यहाँ पर हमारा आंसर आया है 11/8। पर यहाँ पर ये इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में हमारा आंसर आया है, इसलिए इसे हम मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर देंगे। मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के लिए हमें क्या करना होता है, डिवाइड करना होता है। तो चलिए 11 को 8 से डिवाइड करते हैं। डिवाइड करने के बाद हमारा क्वोशेंट आता है 1 और रिमाइंडर आता है 3। तो चलिए इसे हम मिक्स फ्रैक्शन में अरेंज कर देते हैं। 1 एज अ होल नंबर यहाँ पर लिख लेंगे, 3 यहाँ पर रिमाइंडर आया है तो 3 न्यूमरेटर की जगह पर, और 8 होगा हमारा यहाँ पर डिवाइजर है ना, तो 8 होगा हमारा डिनोमिनेटर। तो यहाँ पर हमारा फाइनल आंसर आया है 1/2 of 2 3/4 is equal to 1 3/8। चलिए इसी क्वेश्चन का अभी सेकेंड पार्ट करते हैं। 1/2 ऑफ 4 2/9।
4 2/9 मिक्स्ड फ्रैक्शन है, इसे इम्प्रॉपर में कन्वर्ट कर देंगे पहले, तो 1/2 एज it is लिख देंगे, मल्टीप्लिकेशन का साइन, और इसे इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करते हैं। तो 9 4 are 36, 36 plus 2 37, 38, तो यहाँ पर आएगा 38। और ये जो 9 है ना डिनोमिनेटर में, वो एज it is हम यहाँ पर डिनोमिनेटर में लिख देंगे। तो यहाँ पर हमें अभी मल्टीप्लाई करना है इन दोनों फ्रैक्शंस को। तो आपको तो पता ही है कि न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई किया जाता है और डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से। चलिए नेक्स्ट स्टेप में लिख देंगे। अब यहाँ पर 1 इंटू 38 न्यूमरेटर में लिख दिया हमने और 2 इंटू 9 डिनोमिनेटर में। अब यहाँ पर ऊपर और नीचे कोई ऐसे नंबर है क्या कि जो एक ही नंबर से कट सकते हैं? तो हाँ है, 2 और 38। 2 से हम 38 को डिवाइड कर सकते हैं, तो चलिए डिवाइड कर देते हैं। 2 1 ज़ार 2। अब यहाँ पर 38 को भी हम 2 से डिवाइड कर सकते हैं, 2 1 ज़ार 2, और 3 में से 2 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 1 रिमेनिंग रहेगा। यहाँ पर 1 आया, 1 और 8, 18 हुआ यहाँ पर। अब 2 9 ज़ार 18, तो यहाँ पर लिख देंगे 9। 2 से 38 को डिवाइड करने के बाद आंसर आया 19। अब यहाँ पर जो भी नंबर्स बचे हैं वो फिर से हम नीचे लिख देंगे। न्यूमरेटर में बचा है 1 इंटू 19 तो हुआ 19, और 1 इंटू 9 डिनोमिनेटर में है तो 1 इंटू 9 9, तो 19 बाय 9। अब यहाँ पर 19 बाय 9 हमारा आंसर आया है। 19 को 9 से डिवाइड करेंगे, 19 को 9 से डिवाइड करने के बाद क्वोशंट मिलता है हमें 2 और रिमाइंडर मिलता है 1। तो चलिए मिक्स फ्रैक्शन में इसे यहाँ पर लिख देते हैं। क्वोशंट है 2 तो यहाँ पर लिखेंगे 2 और 2 as a whole number, remainder है 1 तो वो लिखेंगे एज the numerator और डिनोमिनेटर में आएगा 9। तो यहाँ पर हमारा आंसर आया 2 1 by 9। 1 by 2 of 4 2 by 9 is equal to 2 1 by 9। Question number 7 का बी पार्ट करते हैं। बी पार्ट में भी दो सब क्वेश्चन है। फर्स्ट सब क्वेश्चन हम करते हैं। पूछा गया है 5/8 ऑफ 3 5/6। देखेंगे 5/8 ऑफ का मतलब होता है मल्टीप्लाई करना है हमें किससे, 3 5/6 से। 3 5/6 मिक्स फ्रैक्शन है तो पहले हम इसे इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर देंगे। 5/8 एज it is लिख देंगे और मल्टीप्लाई का साइन भी एज it is. Improper में कन्वर्ट करने के लिए हमें क्या करना है, 6 से 3 का मल्टीप्लाई करना है, जो प्रोडक्ट आता है उसमें न्यूमरेटर को ऐड कर देना है। सो 6 इंटू 3 18, 18 प्लस 5 23। तो यहाँ पर न्यूमरेटर में आएगा 23। डिनोमिनेटर में क्या लिखेंगे, ये जो 6 है ना वो एज it is denominator में लिख देंगे। अब यहाँ पर इन दोनों फ्रैक्शंस का हमें मल्टीप्लिकेशन करना है। तो चलिए न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करते हैं, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से। यहाँ पर लिख देंगे 5 into 23 in the numerator and in the denominator 8 into 6। अब यहाँ पर देखो कोई नंबर्स ऊपर नीचे वाले नंबर्स कट रहे हैं क्या, कोई एक ये नंबर्स किसी एक टेबल में आ रहे हैं क्या, तो नहीं। तो चलिए सिंपल सा हम मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं। 23 into 5, 23 into 5 115 लिख देंगे यहाँ पर 115 एंड 8 into 6 48, 115 by 48। अब यहाँ पर हमें ये इम्प्रॉपर फ्रैक्शन मिला है, इसे हमें मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है। तो चलिए 115 को 48 से डिवाइड करते हैं। 115 को 48 से डिवाइड करने के बाद यहाँ पर क्वोशंट हमें मिला 2 और रिमाइंडर मिला 19। तो quotient as a whole number हम यहाँ पर लिख देंगे 2, 19 रिमाइंडर न्यूमरेटर की जगह पर लिखेंगे और 48 यहाँ पर डिनोमिनेटर की जगह पर हम लिख देंगे। तो ये हुआ हमारा इस क्वेश्चन का final answer. 5/8 of 3 5/6 is equal to 219 by 48। अब इसी क्वेश्चन का, क्वेश्चन बी का सेकेंड पार्ट करते हैं हम। 5/8 ऑफ मल्टीप्लिकेशन का साइन 9 2/3, 9 2/3 को इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर देंगे। पहले हम 5/8 एज it is लिख देंगे और मल्टीप्लिकेशन का साइन। 3 9 are 27, 27 plus 2 29, 3 denominator में एज it is लिख देंगे। अब यहाँ पर न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करेंगे, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से। सो नेक्स्ट स्टेप में इस प्रकार हम लिख देंगे। अब यहाँ पर कोई नंबर कट रहे हैं क्या? नहीं, यहाँ पर ये जो नंबर है वो किसी भी एक टेबल में नहीं आ रहे ऊपर नीचे वाले नंबर्स। तो चलिए 29 को 5 से मल्टीप्लाई कर देते हैं। मल्टीप्लिकेशन करने के बाद प्रोडक्ट मिलता है 145। तो लिख देंगे न्यूमरेटर में 145 और डिनोमिनेटर में 8 इंटू 3 24। तो यहाँ पर हमारा ये आंसर आया है 145/24। अब ये इम्प्रॉपर फ्रैक्शन हुआ, इसे मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते हैं। उसके लिए क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे 145 को 24 से। डिवाइड करने के बाद क्वोशंट मिलता है हमें 6 और रिमाइंडर आता है 1। तो क्वोशंट जो मिला है 6 वो होल नंबर की जगह पर हम यहाँ पर लिख देंगे और जो ये रिमाइंडर है 1 उसे न्यूमरेटर की जगह पर लिखेंगे और 24 डिनोमिनेटर की जगह पर। तो ये हुआ हमारा इस सेकेंड क्वेश्चन का फाइनल आंसर।
5/8 of 9 2/3 is equal to 6 1/24। Question number 7 का यह है कंप्लीट आंसर। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 8। क्वेश्चन नंबर 8 में पूछा गया है Vidya and Pratap went for a picnic. एक विद्या है और एक प्रताप है, ये पिकनिक के लिए गए हैं। Their mother gave them a water bottle that contained 5 litres of water. इनकी माँ ने इन्हें वाटर बॉटल दी जो कि 5 लीटर की है। Vidya consumed 2/5 of the water, और विद्या ने 2/5 इतना पानी पिया पूरे पानी में से। Pratap consumed the remaining water, और प्रताप ने जो बचा हुआ पानी है विद्या के पीने के बाद वो पानी पिया। तो इसमें दो क्वेश्चंस पूछे हैं। How much water did Vidya drink? Vidya ने कितना पानी पिया ये हमें लीटर्स में बताना है। और सेकंड क्वेश्चन पूछा है what fraction of the total quantity of water did Pratap drink? Pratap ने जो भी पानी पिया उसका क्या फ्रैक्शन है, ये क्वेश्चन है सेकंड क्वेश्चन। तो देखिए ये विद्या और ये प्रताप और उनकी माँ ने ये 5 लीटर की बॉटल, वाटर बॉटल उन्हें दी है। तो टोटल वाटर कितना है? 5 लीटर्स। 5 लीटर में से विद्या ने कितना पिया है? विद्या ने पिया है 2/5। Water consumed by Vidya 2/5। अब यहाँ पर ये जो पूरी बॉटल है वो है 5 लीटर्स की, और 2/5 इतना पानी विद्या ने पिया, मतलब 5 अगर इस वाटर बॉटल के 5 पार्ट्स कर दिए तो उन 5 पार्ट्स में से 2 पार्ट्स विद्या ने पिए हैं। देखिए यहाँ पर 1 2 3 4 and 5, 1 part, 2 3 4 5, 5 parts. In 5 parts में से ए वाला पार्ट और ए वाला पार्ट, ये दोनों पार्ट विद्या ने पिए हैं। तो जो बचे हुए पार्ट्स है वो किसने पिए होंगे? वो प्रताप ने पिए होंगे। तो बचे हुए पार्ट्स कितने हैं? 1 2 3, 3 पार्ट्स 5 में से प्रताप ने पिए। तो ये सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन इसे हमें लिखकर बताना है। तो चलिए इसका सॉल्यूशन किस प्रकार हम लिख सकते हैं देखते हैं। तो solution, from the question it is given that amount of water in the water bottle 5 litres. Question से हमें पता चलता है कि वाटर बॉटल में कितना पानी था, 5 litres. Amount of water consumed by Vidya, Vidya ने 5 लीटर में से कितना पानी पिया? 2/5 ऑफ 5 लीटर्स। 2/5 ऑफ 5 लीटर्स मतलब हम कितना पानी पिया लीटर्स में हमें निकालना है ना, इसलिए हमने यहाँ पर 5 लीटर्स लिख दिया है। तो 2/5 ऑफ 5, तो क्या करेंगे, 2/5 मल्टीप्लाइड बाय 5 कर देंगे। अब यहाँ पर 5 का कोई डिनोमिनेटर नहीं है तो 1 लिख देंगे और न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करेंगे, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से।
तो यहाँ पर आएगा 2 इंटू 5 और 5 इंटू 1। अब ऊपर नीचे वाले नंबर्स देखो, कुछ नंबर्स कट रहे हैं क्या? एक ही नंबर में ये नंबर्स आ रहे हैं क्या? तो हाँ, ये 5 और ये 5, 5 5 कट जाएंगे। यहाँ पर बचा क्या? 2 बाय 1, 2 बाय 1 मतलब 2 लीटर्स। तो विद्या ने टोटल कितना पानी पिया? 2 लीटर पानी पिया। 2 बाय 5 मतलब 2 लीटर पानी पिया। यहाँ पर लिख देंगे, so the total amount of water drank by Vidya is 2 litres. ये तो हुआ फर्स्ट क्वेश्चन का answer, how much water did Vidya drink. अब सेकंड क्वेश्चन का आंसर हम फाइंड आउट करते हैं, what fraction of the total quantity of water did Pratap drink. अब हमें ये बताना है कि प्रताप ने टोटल क्वांटिटी में से कितना फ्रैक्शन पानी पिया। तो चलिए फिर से हम इस क्वेश्चन को समझते हैं। अब यहाँ पर ये जो पानी है इसके 5 पार्ट्स किए, तो 5 बाय 5, 5 बाय 5 इसका क्या मतलब है? 1, 5 5 कटेगा, 1 बचेगा ना, तो ये पूरी बॉटल क्या हुई? 1 हुई, राइट। तो 1 में से विद्या ने कितना पानी पिया है? 2 बाय 5, राइट। 1 में से विद्या ने पिया 2 बाय 5 इतना पानी। 1 में से 2 बाय 5 को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें पता चलेगा कि प्रताप ने कितना पानी पिया है। तो चलिए अब हम सॉल्यूशन लिखते हैं और फाइंड आउट करते हैं कि कितना फ्रैक्शन पानी प्रताप ने पिया। ऐसे तो हम ओरली भी बता सकते हैं, अगर 2 बाय 5 विद्या ने पिया है तो बचा हुआ 3 बाय 5 प्रताप ने पिया होगा, लेकिन हमें लिख कर सॉल्व कर कर बताना है। तो चलिए लिख देते हैं। From the question it is given that amount of water in the water bottle 5 liters, then amount of water consumed by Pratap 1 minus water consumed by Vidya. जैसे कि हमने अभी देखा कि पूरा पानी कितना है 1, और उसमें से हमें माइनस करना है जो कि विद्या ने पिया हुआ पानी है, तो 1 माइनस 2 बाय 5। अब यहाँ पर 1 का कोई डिनोमिनेटर नहीं है तो 1 लिख देंगे। अब 1 बाय 1 को हमें सब 1 बाय 1 से हमें 2 बाय 5 को सब्ट्रैक्ट करना है। सब्ट्रैक्शन जब हम करते हैं तब डिनोमिनेटर हमें सेम चाहिए होते हैं, तो सेम डिनोमिनेटर कैसे आएंगे? 1 को हम 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेम डिनोमिनेटर आएंगे, तो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को भी हम 5 से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो क्या आएगा? नेक्स्ट स्टेप में हम लिख देंगे। वैसे तो बहुत सिंपल है, लेकिन फिर भी हमें लिखकर बताना होता है स्टेप बाय स्टेप, इसलिए ये स्टेप बाय स्टेप किया हुआ है। 1 इंटू 5 डिनोमिनेटर में 1 into 5 minus 2 by 5 as it is लिख देंगे। तो अब यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन क्या आएगा? 5 by 5 minus 2 by 5।
चलिए अभी देखो इस प्रकार आएगा, 5 माइनस 2 और डिनोमिनेटर में 5। 5 में से 2 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या आता है हमारा आंसर, 3/5। तो देखिए यहाँ पर हमारा आंसर आया है कि 3/5 इतना वाटर किसने कंज्यूम किया, प्रताप ने। तो final answer, the total amount of water consumed by Pratap is equal to 3/5 of 5 litres water. तो ये है क्वेश्चन नंबर 8 का complete answer. I hope exercise 2.1 के सारे क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning, keep enjoying. Bye bye.